प्रगेति के हर चीज में लेकिन जब 2047 हमें एक विक्सिद भारत का सपना लेकर के चल वह है तब और वो सपना नहीं 140 करोर देश वाज़ियों का संकल्प है और उसंकल्प पर सिद्ध करने के लिए परिश्रम की पराकाष्टा भी है और उसकी सबसे बड़ी ताकत होती है वो राष्ट्रिय चरित्र होता है दुनिया में जिन जिन देशों ने प्रगति की है दुनिया में जो जो देश संकटों सो वो पार करके निकले है उस हर के उसमे हर चीज के साथ साथ एक महत्वपूर कैटलिक एजन रहा है वो राष्ट्रिय चरीत्र रहा है और हमें राष्ट्रिय चरीत्र के लिए और बल देते हुए हमें आगे बढ़ना होगा हमारा देश हमारा राष्ट्रय चरीत्र औजस्वी हो तेजस्वी हो पुर्षार्दी हो पराकरभी हो प्राभ़बि हो ये हम सब का सामुहिद दायत्व है और आने वाले पचीश साल हमें एक ही मंत्र को लेकर चले कि हमारे राष्ट्रिय चरित्र के सिर्मोर होना चाहिए एकता का संदेश भारत की एकता को जीना भारत की एकता को आचाए न ऐसी मेरी भाषा होगी न ऐसा मेरा कोई कदम होगा हर पल देश को जोडने का प्रयास मेरी तरब से भी होता रहेगा भारत की एकता हमें सामर्थ देती है उत्तर हो दक्चिन हो पुरब हो पतिम हो गाव हो शहर हो पुरूस हो नारी हो हम समने एकता के भाव के साथ और विवित्ता भरे देश में एकता का सामर्थ होता है और दूसरी महत्म की बात मैं देख रहा हूँ अगर 2047 में हमें हमारे देश को विख्षिज भारत के रूप में देखना है तो हमें स्रेश्ट भारत के मंत्र को जीना होगा हमें चरितार क करना होगा अब हमारे प्रोड़क्षन में मैंने 2014 में कहा था जीरो डिफेक्ट जीरो इफेक्ट दुनिया के किसी भी टेबल पर मेक इंडिया चीज हो तो दुनिया को विश्वाथ होना चाहिए इससे बहतर दुनिया में कुछ नहीं हो सकता है यह ultimate होगा हमारी हर चीज हमारी सर्वीसिज होगी तो स्रेष्ट होगी हमारे शब्द की ताकत होगी तो स्रेष्ट होगी हमारी संस्ताय होगी तो स्रेष्ट होगी हमारी निर्डे प्रक्रियाय होगी तो स्रेष्ट होगी यह स्रेष्ट अताका भाव लेकर कहबें चलना होगा वीडियो पसंद आया तो हमें लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें